Hello guys, मैं हूं Nilesh and welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम css grid का यूज़ करके किसी भी वेबसाइट का responsive layout क्रिएट कर सकते हैं। ये डिज़ाइन हम css grid की हेल्प से क्रिएट करने वाले हैं। चलिए इसकी रिस्पॉन्सिवनेस भी चेक कर लेते हैं। जैसे ही हम स्क्रीन के साइज को करते हैं छोटा, तो ये देखिएगा एक पॉइंट पे आने के बाद में ये ऑटोमेटिक हमें एक रो के अंदर दिखाई देने लग जाते हैं, सॉरी एक कॉलम में हमें दिखाई देने लग जाते हैं। सो ये रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन हम क्रिएट करना सीखने वाले हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो यार लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। So without wasting any time let's get started. यहाँ पे हमने सिंपल सा html का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है और साथ में हमारी जो css वाली फाइल है grid C S S dot C S S, इसको हमने लिंक कर रखा है। तो ये हमारी css वाली फाइल है और ये हमारी html की फाइल है। तो सबसे पहला काम होता है एलिमेंट्स को क्रिएट करना। तो देखिए हमें कौन से कौन से एलिमेंट बनाने हैं। एक हमें नेव बार चाहिए, साइड बार, मेन, फिर तीन बॉक्सेज हमें चाहिए और एक हमें फुटर चाहिए। तो चलिए पहले इतने एलिमेंट बना लेते हैं html के अंदर। देन तीनों बॉक्स के बाद में फिर हमें चाहिए अपना फुटर। तो चलिए फुटर टैग लगा देते हैं और इसके अंदर भी लिख देते हैं फुटर। तो ये देखिए जितना भी html का काम था हमने कंप्लीट कर लिया है। इसको सेव करते हैं, देखते हैं इसका आउटपुट हमें कैसे दिखाई दे रहा है। कॉपी फाइल पाथ करते हैं, ब्राउजर पे आके नेक्स्ट टैब के अंदर कर लेते हैं इसको पेस्ट। सो ये देखिए अभी हमें सिर्फ ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले जो अपना कंटेनर है इसको स्टाइल करते हैं, इस क्लास को करते हैं यहाँ से कॉपी, आते हैं अपनी css वाली फाइल के अंदर और देखिए क्लास है डॉट के साथ में पेस्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए मैं सबसे पहले डिस्प्ले इसको कर दूंगा grid, इसकी हाइट सेट कर देंगे हम 100, V H N E view port height, save, refresh. So ये देखिए यहाँ पे स्क्रीन की जो कंप्लीट हाइट है उसको कवर कर लिया है। अब देखिए हमें यहाँ पे करना क्या है। सबसे पहले हमें कॉलम बनाने हैं। तो यहाँ पे एक चीज नोट करिएगा कि यहाँ पे अपने पास कॉलम कितने हैं। देखिए एक साइड बार वाला कॉलम 1, ये सेकंड कॉलम, ये थर्ड कॉलम और ये फोर्थ कॉलम। तो अपने इस पूरे पेज पे नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं, 4 है, 1 2, ये थर्ड और ये फोर्थ, तो 4 कॉलम है। चलिए css में वही लिख देना है हमें। तो यहाँ पे देखिए हम लिखेंगे grid टेम्पलेट कॉलम्स। तो देखिए 4 कॉलम है, चारों हमें 1 एफ आर का ही चाहिए। एफ आर होता है फ्रैक्शनल यूनिट, तो सभी हमें इक्वल चाहिए। इसके लिए मैं आर सभी की वैल्यू सेट कर देता हूँ। अब चलिए रोज की बात करते हैं। तो grid टेम्पलेट रोज हमें कैसे चाहिए वो सेट करते हैं। देखिए अब देखिए जो फर्स्ट वाली रो है ये इसकी आपकी जो हाइट है वो आपको कम दिखाई दे रही है, इनकी हाइट हमें सेट करनी है। देखिए फर्स्ट वाली की मैं सेट कर दूंगा नेव बार के लिए 0.4 एफ आर, देन देखिए जो हमारी सेकंड रो है, ये हमारी सेकंड वाली रो है, मेन वाली, तो इसकी हाइट यहाँ पे डबल कर देते हैं वन एफ आर की जगह, तो चलिए डबल तो नहीं, वन पॉइंट फाइव एफ आर कर देते हैं। फिर देखिए जो थर्ड वाली रो है अपनी, ये बॉक्स वाली, तो ये भी काफ़ी बड़ी है, तो इसके लिए हम क्या सेट कर देंगे, one point three F R इसकी हाइट सेट कर देते हैं। अब जो फोर्थ वाला है, ये देखिए हमारा फुटर, ये थोड़ा छोटा है, इसकी जो हाइट है वो थोड़ी कम दिखाई दे रही है, तो इस फोर्थ वाली रो की जो हाइट है वो हम यहाँ पे सेट कर देंगे 0.8 एफ आर की। सेव करते हैं, अगेन आते हैं ब्राउज़र पे और करते हैं अपनी वाली फाइल को रिफ्रेश। अभी भी परफेक्टली शो नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे मैंने कलर सप्लाई नहीं किए हैं, तो चलिए कलर लगा देता हूँ ताकि इजीली आपको समझ में आ जाए। सो यहाँ पे हमने कलर सप्लाई कर दिए हैं, सेव करते हैं, आते हैं ब्राउज़र पे। सो ये देखिए सारे कलर्स हमें दिखाई दे रहे हैं, लेकिन हमारे पास कॉलम सिर्फ एक ही है। क्यों है? क्योंकि देखिए हमने यहाँ पे ओनली वन एफ आर किया है। हमें कॉलम कितने चाहिए? फोर चाहिए, तो वन एफ आर कितने टाइम कर देंगे? फोर टाइम यहाँ पे हम कर देंगे। सेव करते हैं, अगेन आते हैं ब्राउज़र पे और करते हैं रिफ्रेश। सो ये देखिए हमारे पास चार कॉलम आ चुके हैं, लेकिन हमारे पास बॉक्सेस सेवन थे, इसके लिए ये लास्ट वाला ब्लैंक हमें यहाँ पे दिख है। चलिए जो टेक्स्ट का कलर है उसको भी चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे टेक्स्ट का जो कलर है वो मैं सेट कर दूंगा वाइट। सेव, रिफ्रेश। अब देखिए हमें करना क्या है, जो हमारी नेव बार है उसको कहाँ तक लेके जाना है, एंड तक लेके जाना है। तो कितने डिव कवर करने होंगे, कितने कॉलम्स कवर करने होंगे, first, second, third and fourth, चारों पे चाहिए। तो ये देखिए एक सबसे सिंपल तरीका मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे लिखना है grid टेम्पलेट एरियाज। अब हम यहाँ पे इनका एरिया सेट करेंगे। देखिए करना क्या है कि जो नेव बार है वो हमें कहाँ तक चाहिए, चारों कॉलम में चाहिए ऊपर। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मैं लिख दूंगा यहाँ पे कि जो नेव बार है वो हमें चारों जगह पे चाहिए। तो nav bar, nav bar, nav bar और नेव बार। तो फर्स्ट रो में हमें क्या चाहिए, चारों जगह पे नेव बार चाहिए। अब देखिए सेकंड रो में हमें क्या चाहिए, आते हैं ब्राउजर पे और यहाँ पे देखिएगा सेकंड जो हमारी रो है उसमें फर्स्ट वाले कॉलम में साइड बार चाहिए और सेकंड, थर्ड और फोर्थ में हमें मेन वाला डिव चाहिए। तो देखिए यहाँ पे सेट करते हैं, फर्स्ट वाले कॉलम में तो हमें साइड बार चाहिए और बाकी के तीन में हमें क्या चाहिए, मेन चाहिए। तो तीनों जगह पे मेन सेट कर देते हैं। अब चलिए थर्ड रो की बात करते हैं। थर्ड रो में भी फर्स्ट कॉलम में हमें क्या चाहिए, साइड बार चाहिए और हमें ये तीनों बॉक्सेस चाहिए वन टू थ्री। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाले कॉलम में तो साइड बार और बाकी की जगह हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए बॉक्स वन, देन चाहिए बॉक्स टू, और फिर हमें चाहिए बॉक्स थ्री। अब चलिए फोर्थ रो की बात करते हैं। फोर्थ रो में हमें क्या चाहिए, सेम यहाँ पे देखिए एक फर्स्ट वाले कॉलम में साइड बार और तीनों जगह पे फुटर चाहिए। तो हमने यहाँ पे एरिया को सेट कर लिया, लेकिन हमें डिफाइन भी करना पड़ेगा कि ये एरिया है क्या क्या। तो देखिए नेव बार के अंदर हमें इसको डिफाइन करना है। नेव टैग में हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे grid एरिया। अब इस एरिया में हमें बताना पड़ेगा कि जो हमने ऊपर नेव बार लिखा है वो किससे रिलेटेड है, वो आपका इस जगह से रिलेटेड है। Same as it is main के अंदर भी हमें बताना पड़ेगा जो हमने ऊपर मेन लिखा है यहाँ पे ये किससे रिलेटेड है, ये इस वाले मेन से रिलेटेड है। तो यहाँ पे भी लगा देते हैं grid एरिया और इसको बता देंगे कि मेन वाला ये है। सेम एज इट इज बाकी के में भी सेट कर लेते हैं। सो, यहाँ पे हमने देखिए हर जगह पे grid एरिया सेट कर लिया है। यहाँ पे कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। ये मैंने सिर्फ ऊपर वाले को बताने के लिए यहाँ पे लिखा है कि जो मेन है वो क्या है आपका वाला है, ठीक है, और जो नेव बार है वो आपका क्या है, ये वाला है, ठीक है। तो बस यहाँ पे मैंने इसको डिफाइन किया है कि कहाँ पे हम इसका यूज करने वाले हैं। अब चलिए सेव करते हैं, आते हैं ब्राउजर पे और करते हैं अपनी वाली फाइल को रिफ्रेश। सो ये देखिए मैजिक, ऑटोमेटिक इतना सेक्शन हमारा सेट हो चुका है। अब ये काफ़ी चिपके हुए हैं तो इनके बीच में हमें गैप देना पड़ेगा। तो चलिए कंटेनर के अंदर गैप कैसे लगाते हैं, यहाँ पे मैं लिखूंगा grid गैप और grid गैप में चलिए पॉइंट टू रैम का गैप लगा देते हैं। सेव करते हैं, अगेन आते हैं ब्राउजर पे और करते हैं रिफ्रेश। सो ये देखिए जितनी भी आपके grid है उनके सबके बीच में पॉइंट टू रैम का गैप आ चुका है। अब जो टेक्स्ट है उसको सेंटर में लेके आते हैं, तो यहाँ पे कर देते हैं टेक्स्ट अलाइन सेंटर और जो फॉन्ट साइज है उसको भी इंक्रीज कर देते हैं, 1.5 रैम कर देते हैं, सेव रिफ्रेश। सो देखिए परफेक्टली हमने grid layout क्रिएट कर लिया। अब इसको बनाते हैं रिस्पॉन्सिव, क्योंकि अभी देखिएगा ये कम्प्लीटली रिस्पॉन्सिव नहीं है। जैसे हम स्क्रीन के साइज को छोटा या बड़ा करते हैं ये आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, लेकिन ये रिस्पॉन्सिव नहीं है। तो इसको रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए अब हमें क्या करना है, देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए हमें थोड़ा सा मीडिया क्वेरी का कोड करना है। बहुत सिंपल है मीडिया क्वेरी। हमें क्या लिखना होता है मीडिया क्वेरी के लिए, सबसे पहले हमें लिखना है at the rate media, then max width set कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे चलिए मैं मैक्स विड्थ 640 करके आपको दिखा देता हूँ। अब देखिए इसके अंदर मुझे स्टाइल किसको करना है, हमें स्टाइल करना है अपने कंटेनर को। अब कंटेनर में क्या स्टाइल करना है, जो अपने जो हमने कॉलम्स ऊपर बनाए थे, देखिए ग्रिड टेम्पलेट कॉलम्स हमने जो ऊपर बनाए थे, हमने कितने बनाए थे, यहाँ पे देखिए हमने चार कॉलम बनाए थे वन एफ आर के, ठीक है। लेकिन इस बार हमें कितने कॉलम चाहिए, यहाँ पे हमें सिर्फ एक कॉलम चाहिए। तो मीडिया क्वेरी के अंदर हम क्या कर देंगे, नंबर ऑफ कॉलम कितने कर देंगे, वन एफ आर कर देंगे ओनली। अब रोज कितनी चाहिए देखें, तो यहाँ पे ग्रिड टेम्पलेट रोज भी सेट कर देंगे। यहाँ पे रोज कितनी है, सेवन है, one two three four five six seven rows है। तो चलिए सेवन रोज की हाइट विड्थ सब कुछ सेट कर लेते हैं यहाँ पे। सो, यहाँ पे अपनी जो सेवन रोज है ये देखिए, इनको मैंने हाइट असाइन कर दी है। देखिए फर्स्ट वाला कौन सा था हमारा, नेव वाला था, इसके लिए मैंने इसकी हाइट पॉइंट टू फ्रैक्शनल सेट करी है। और सेकंड वाला हमारा टू एफ आर यानी जो मेन वाला है इसको मैंने टू एफ आर की वैल्यू असाइन करी है। फिर साइड बार है तो अगेन छोटी चाहिए, इसके लिए पॉइंट टू एफ आर। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे इनको रोज को हाइट असाइन कर दी है सेवन रोज को। अभी कुछ ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को नहीं मिलेगा अपनी वाली फाइल में। चलिए करते हैं रिफ्रेश। सो देखिए अभी कुछ इस तरीके से हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन अब इसके अंदर हमें इसका एरिया भी सेट करना पड़ेगा कि हमें दिखाई कैसे देना चाहिए। तो चलिए इसका एरिया सेट करते हैं। देन हमें क्या चाहिए, देखिए यहाँ पे सेकंड पे क्या है हमारा मेन, तो सेकंड पे हमें चाहिए मेन, और थर्ड पे हमें क्या चाहिए, हमारी साइड बार चाहिए, और फिर फोर्थ पे हमें क्या चाहिए, बॉक्स वन चाहिए। देन उसके बाद में फिफ्थ पे बॉक्स टू, और सिक्स्थ पे हमें चाहिए अपना बॉक्स थ्री, और लास्ट में हमें क्या चाहिए सबसे फुटर। तो यहाँ पे हम एरिया डिसाइड कर देते हैं सबका। तो इतना हमने सेट कर लिया है। चलिए सेव करते हैं, आते अपनी वाली फाइल पे और करते हैं यहाँ पे रिफ्रेश। सो ये देखिए गाइस, ऑटोमेटिक हमने इतना सेट कर लिया और हमारी रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन भी बनके रेडी हो चुकी है। ये देखिए जैसे इसको करते हैं छोटा, ये देखिए हमें इस तरीके से दिखाई दे रहा है, और जैसे स्क्रीन की साइज को करते हैं इंक्रीज तो हमारा ये layout हमें बन के दिखाई दे रहा है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे ज़रूर पूछिएगा।